दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे अपने फैमिली के साथ। मैं Randhir Sengar, स्वागत है मेरे वीडियो में और मेरे चैनल में भी। इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे gadar 2 का। gadar 2 अपने 45वें दिन पे कहाँ पे है, क्योंकि बहुत मेरे फ्रेंड जो मेरे को मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं उन लोगों का डिमांड था कि आपके हिसाब से आज gadar 2 45वें दिन पे कहाँ पे है। तो चलिए चर्चा शुरू करते हैं और बताएंगे कि कहाँ पे। आपको जैसा कि मैंने पहले इसके 42वें दिन पे छोड़ के गया था कि gadar 2 अपने 42वें दिन पे कहाँ थी, तो 42वें दिन एक ट्रेड के हिसाब से gadar 2 अपने 42वें दिन के हिसाब पे 522 करोड़ और 51 लाख पे थी। एक ट्रेड के हिसाब से 522 करोड़ और 26 लाख के पास थी। साचनी के कहें उनके हिसाब से 522 करोड़ कमाई थी, मतलब 42वें दिन जो इसका 42वें दिन था, जो थर्सडे था, उस दिन के हिसाब से। अब आते हैं इसके जो सातवां जो वीकेंड शुरू होता है, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, उसमें gadar 2 कितना कमाई है और वो अब कहां पहुंचती है। तो हम तीनों के इस तीनों जो कलेक्शन है तीनों दिन का, इसके अलग-अलग ट्रेड वालों के साथ जोड़ के देखेंगे कि ये अब कितना पठान से पीछे है। तो अपने फ्राइडे को, अपने 43वें दिन में जो सातवां फ्राइडे था उस दिन gadar 2 कमाती है 34 लाख रुपया। उसके बाद सैटरडे जो कि सातवां सैटरडे है और इसका 44वां दिन है, उस दिन gadar 2 कमाती है 47 लाख रुपया। और संडे जो कि आज है उसका सातवां संडे है और ये उसका 45 डेज है। आज जो प्रेडिक्ट है वो उसके हिसाब से 49 लाख रुपए कमाने, मतलब 49 लाख। और ये इसका ऑक्यूपेंसी के हिसाब से ट्रेड ने ये बताया है। जो इसका ऑक्यूपेंसी रहा है आज का, मॉर्निंग में है 19.98%, आफ्टरनून में 37.71%, और जो इवनिंग का शो है वो काफी अच्छा जंप किया और जो ट्रेड ने बताया उसके हिसाब से काफी अच्छा है 45.38%। तो ओवरऑल अगर ऑक्यूपेंसी देखें इवनिंग तक तो इसका हो जाता है 34.36%। तो ये इसका ऑक्यूपेंसी है। अब इसको हम तीनों दिन का अगर मिला के देखते हैं जो कितना होता है, जो 43वें दिन का चौ-, चौ-, 34 लाख रुपया, 44वें दिन का 47 लाख रुपया और 45वें दिन का 49 लाख रुपया, तीनों को जोड़ते हैं तो इस होता है 1 करोड़ 30 लाख रुपया। तो अब 1 करोड़ 30 लाख साचने के हिसाब से अगर जोड़ते हैं उसमें 522 करोड़ में, तो हो जाता है 523 करोड़ और 30 लाख रुपया।
लेकिन और जो प्रेडिक्शन किया हुआ है कि 522 करोड़ और इक्यावन लाख था, उसमें अगर 1 करोड़ 30 लाख जोड़ते हैं तो 523 करोड़ और इक्यासी लाख रुपया हो जाता है। तो दो सारे ट्रेड एनालिसिस के हिसाब से gadar 2 पठान के रिकॉर्ड से सिर्फ 1 करोड़ से भी कम से पीछे है। तो मेरे, मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूं कि जब ये मंडे के बाद शुरुआत होगी तो इस हफ्ते जो उसका 8वां वीकेंड शुरू होगा, इस वीकेंड में जो उसका मान लीजिए कि 50वां दिन मान लीजिए, 50वें दिन में gadar 2 हर ट्रेड के हिसाब से उस रिकॉर्ड को ब्रेक करेगी जिसने को पठान ने बनाया था। तो ये तो रहा उसका ये एनालिसिस कि gadar 2 आज पठान के साथ कहाँ है। और उसके साथ कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि पठान के साथ तो कोई भी मूवी रिलीज नहीं हुई थी, लेकिन gadar 2 के साथ काफी कंपटीशन मिला। इवन Jawan के साथ देखिए कोई मूवी रिलीज नहीं हुआ, उसको कम से कम 15 दिन तक तो एकदम बाईपास मिला, कोई मूवी, अब मूवी रिलीज होने को आ रही है, लेकिन उसके आसपास कोई मूवी रिलीज नहीं हुआ। दूसरा, उसके रिव्यू काफी अच्छे थे, लोगों ने कमेंट किए ट्विटर से लेके हर जगह लोगों ने Jawan का और पठान का, चाहे फिल्म इंडस्ट्री के एक्टर को उठा लीजिए, चाहे क्रिटिक्स उठा लीजिए, या मीडिया से उठा लीजिए, या न्यूज़पेपर उठा लीजिए, या यूट्यूब पे जो भी सोशल मीडिया पे लोग एनालिसिस करते हैं, रिव्यू देते हैं, उनका उठा लीजिए, सब जगह दोनों पिक्चर के बारे में बहुत अच्छा अच्छा बोला गया था। लेकिन gadar 2 के साथ ऐसा नहीं हुआ। gadar 2 को ऐसे ही आप देखिएगा, जो बड़े-बड़े क्रिटिक्स हैं वो तो मतलब 1.5 स्टार भी दिए, कई लोग तो ग-, gadar 2 को गटर भी बोला है। तो इस तरह के, और उसके बाद ये तीन-तीन चार-चार मूवी के साथ रिलीज हुई, उसके बाद भी मूवी तो साथ में रिलीज हुई, उसके बाद ड्रीम गर्ल पार्ट जो सेकंड पार्ट है उसका भी आ गई। मैं आपको उसका आंकड़ा थोड़ा बता देता हूं, तब आपको पता चलेगा जो उसने कितना डेंट किया। अब इसने ड्रीम गर्ल 2 वर्ल्ड वाइड में 140 करोड़ कमाई है, जो इंडिया नेट में 104 करोड़ के आसपास है, ग्रॉस इसका 123 करोड़ है। तो आप सोचिए, और ओ my God 2 world wide में 221 करोड़ और इंडिया नेट में हमारी एक सौ, एक सौ पचास करोड़ अठहत्तर लाख रुपए कमाई है। तो आप इसका 30% दोनों का भी मान ले तो आज के टाइम में हम लोग पठान के रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए गदर के पास बात नहीं कर रहे होते, टूट चुका होता कभी का कि इतनी मूवी के कंपटीशन होने के बावजूद भी जो मूवी आपने 45वें दिन भी 45% के ऑक्यूपेंसी के साथ खुलती है, बहुत बड़ा बात है। आप कभी याद कीजिए कि कोई मूवी इतने लंबे रन तक, पठान भी इतने रन, लंबे रन तक चली क्या? नहीं चली।
क्यों चली मूवी? मैं कह रहा हूं कि आपको ट्रेड को एनालिसिस करना चाहिए, क्योंकि ये भारत की जनता, जनमानस के दिल से जुड़ी हुई मूवी है, जिसकी वजह से gadar 2 हर चीज रिव्यू को नकारते हुए, पब्लिक जो भी सोशल मीडिया पे इसके खिलाफ लोग ले रहे थे उसके बावजूद भी सारे नेस्तनाबूद करते हुए 45वें दिन तक मजबूती के साथ खड़ी है। वो बोलते हैं ना, आंधी आ रहा है उसमें भी बंदा खड़ा हुआ है, तो वैसे खड़ी है। और आप देखिए gadar 2 का अगर जवान से भी तुलना करेगा, जवान ने इतना ज्यादा उसने बिजनेस किया आज के टाइम में, तो gadar 2 केवल फर्स्ट जो वीक है या वीकेंड है वहीं पे पीछे है, लेकिन सेकेंड वीक में और सेकेंड वीक में इसको बोलते हैं लंबे रेस का घोड़ा बोलते हैं ना वो। अब जवान का देखिए, जवान और पठान का अगर, जवान सॉरी जवान और gadar 2 का अगर करते हैं तो जवान तीन सौ, हिंदी में 328 करोड़ कमाती है अपने पहले वीक में, और gadar 2 दो सौ चौरासी करोड़ तिरसठ लाख रुपए। लेकिन जब सेकेंड रन स्टार्ट होता है तब अपने सेकेंड वीक में जवान जो है 125 करोड़ और 46 लाख पे रुक जाती है, लेकिन gadar 2 134 करोड़ से ऊपर कमाती है। और ऐसे ही सेकेंड वीकेंड में देखिए आप, सेकेंड वीकेंड में जहां पे जवान 63 करोड़ और 50 लाख पे आके रुक जाती है, केवल वो पठान का रिकॉर्ड तोड़ तोड़ती है जवान कि पठान ने 63 करोड़ और 5 लाख रुपए कमाया था और जवान जो है 63 करोड़ 50 लाख रुपए कमाया, कमाया। तो उस हिसाब से जो gadar 2 है अपने सेकेंड वीकेंड में 90 करोड़ और 5 लाख रुपए कमाया। वो अपने हिंदी सिनेमा के इतिहास में सबसे बड़ा सेकेंड वीकेंड की कमाई है। आप जब उसके आप देखेंगे सेकेंड वीकेंड के बाद उसका 15वां दिन देखेंगे, 16 दिन 17 दिन, तो गदर पठान से पीछे नहीं है। आप 15 दिन में देखिए गदर, जहां gadar 2 7 करोड़ 10 लाख रुपए कमाई है, तो पठान 7 करोड़ 25 लाख रुपए कमाई है। 16वें दिन में आप gadar 2 देखिए 13 करोड़ 75 लाख रुपए कमाई है, वहां पे जवान जो है केवल 7 करोड़ 10 लाख रुपए कमाई है। और 17वें दिन जो gadar 2 16 करोड़ रुपए कमाती है, वहां अभी ट्रेड के एनालिसिस के हिसाब से जो भी ट्रेड का आ रहा है, ऑक्यूपेंसी है या एडवांस बुकिंग है या टिकट सेलिंग के हिसाब से 12 से 13 करोड़ रुपया बोल रहे हैं कि जवान जो है आज अपने 17वें दिन कमाएगी, जो संडे का दिन है। लेकिन वहीं पे gadar 2 16 करोड़ रुपए कमाती है। तो दोस्तों आप कभी भी तुलना करते समय ये जरूर सोचिए कि इतने कंपटीशन के बाद इतने लंबे रंग तक चलना कोई छोटा मोटा बात नहीं है। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही वीडियो में, और कमेंट करते रहिए दोस्तों, प्यार बनाए रहिए। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका प्यार ही मुझे आगे बढ़ाता है और इस तरह से एनालिसिस करने का एक जज्बा देता है। धन्यवाद।